नमस्ते दोस्तों केम जो मजामा मैं संजाई न्यूटेरिस गाडली एंड ब्लोग चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ यह दिखे मेरे ट्रेंगल हार्ट वाइन और आप देख रहे हैं इसमें बहुत ही प्यारे प्यारे छोटे छोटे फ्लावर आये हुए है वाइट और पिंक शेड में तो आज मैं इसी के बारे में जानका रहे दूँगा कि आपके गारडन में भी इसी तरह हरा बरा बना रहे हैं प्लांट और बहुत ही खुद्सूरत प्लांट होता है एक सरकुलेंट प्लांट है इसको ज्यादा पानी भीने चाहिए और इसकी पति से यह बहुत ही खुशुरत दिखता है और हेंगिंग बास्केट लिए एक परफेट प्लांट है मैंने भेंगिंग बास्केट में लगाया है बहुत बढ़ा हो गया है तो आज मैं इससे कि आपको कुछ क्याटिप्स बताऊंगा इसके देखवाल और कौन से खाथ देनी चाहि कि हमारा प्लांट बहुत ही हेल्दी और जली से बड़ा हो जाए तो आप मेरे वीडियो में लाच तक बने रही है और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीस वीडियो को लाइक कर दीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ यह वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा तो यह सब दिख रहे हैं वो सब कटिंग से लगे हुए प्लांट है मेरे और जो बड़ा प्लांट है वो मैं आपको दिखाता हूं यह देखिए इसमें लगा हुआ है और हाइट काफी बड़ी हो गई है अब इसको मुझे क्या करना है कि कट करना है और पूरा लक्से में नए प्लांट इसमें नई कटिंग लगाऊंगा तक इसमें ग्रोध अच्छी हो और वापिस से फिर से स्टार्ट हो जाए ग्रोध यह देखिए इ इसे उपर की पति आका है अब सर्दियों में थोड़ी थोड़ी जड़ गई है और इसमें फ्लावर देखिए फ्लावर आ रहे हैं दोनों हैंगिंग बास्केट है देखिए यह वाला भी पूरा है इस तरह से कि मैं तेरे तेरे करके थोड़ा वर्क कर रहा हूं इस पे और मैंने एक में तो कटिंग लगाई थी वह देखिए सक्सेस्फुली ग्रोपी हो गई है कि यह मैंने स्पाइडर प्लांट का हें बास्केट बनाया था उसमें यह कटिंग सर्ब लगा दिए तो आज हम ट्रेंगल के बारे में बात करेंगी तो शबसे ज़रूरी बात आती है पहले इसकी मिट्टी की कि जब आप प्लांट बना रहे हूं प्लांट लगा रहे रहे ऊद्टी कैसी बनाए हम ताकि आपका प्लांट कभी खराब ना हो और इतना नाजू करेता है कि थोड़ा सा स्चूने उपर भी तोट जाता है तो मैंने यह प्लांट लगा यांगी वासके मैं इसमें देखिया कि मिट्टी भी नहीं दीख रहे कुछ नहीं कितना फैल गया एक संग में तो तो जिस तरह से मैं अडेलियम प्लांट की मिट्ट बनाता हूं उसी तरह से मैंने इसकी मिट्टी बनाई थी इसकी मिट्टी ट्रेंगल हाट की मिट्टी बनाने में के लिए मैंने क्लब को 30 से 40 परसेंट जीतना मैंने मिला के भी लगा सकते हो तो अगर गार्डन्स वैल आपकी बहुत ज्यादा चिकनी है तो उसमें आप रिवर सेंट जरूर मिलाईए हैंगिंग बास्केट में आप प्लांट लगा रहे हो तो उसमें क्या है कि आप कोकोपीट का भी इस्तेमाल कर सकते हो लगोग 30% जितना उसम में कमपोस्ट या गोबर की खात की चंपेस्ट जो भी हो आप यूज़ करिए ताकि आपके जो हैंगिंग बास्केट है उसका वजन मिट्टी का वजन थोड़ा कम हो तो इसी तरह से मैंने तो लगाई ट्रेंगल हरुस में वाइन की भी हाइट का फी लंबी हो गई है तो व दूप ज्यादा नहीं चाहिए तो बहुत ही अच्छे से चलेगा जहां पर वास अच्छी सी लाइट आती हो दूप ना मिले बस एकात घंटे की तूप मिल जाए बहुत है ज्यादा दूप मिलने पर यह प्लांट इसकी पतियों का कलर चेंज कर देता है थोड़ा ब्लैक सा थोड़ा थोड़ा ब्लैक पढ़ने लगता है इसकी जो स्टेम होती है यह और च्छाओं में रहता है तो देखे आप इसमें मैंने दो तिन दो तिन कटिंग सब में लगाई थी और देखे पूरे पूरे गमले पर दिये है तो इसको कटिंग से लगाना भी वहुत आसान है इसकी छोटी सी कटिंग आपको मिल जाए तो देखे यह चोटी सी कटिंग मिल जाए तो इसको गमले में रख दीजे बस थोड़ी सी उपर मिट्टी डालके तो देरे-देरे करके इसमें ग्रोध हो जाएगे और इस टाइम गर्मियों में इसकी बहुत ही अच्छे से पूछी और आपको मेरा वीडियो और इंफ्रमेशन अच्छे लगती हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपने दोस्तों के साथ यह वीडियो शेयर करना मत बूलिए का यह देखिए मेरे सारे गमलों में कर दोस्तों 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 क